यह है बोईंग कमपनी का चिनुक CH-47 यह एक हेवी लिफ्ट डूल रोटर ट्रांसपोर्ट हेलिकॉप्टर है इसे सबसे पहले 1962 में वर्टोल कमपनी के द्वारा बनाया गया था बाद में इस कमपनी को बोईंग के द्वारा खरीद लिया गया इस हेलिकॉप्टर को 22 देशों एंजिन्स लगे हुए हैं जिससे यह 315 किलोमेटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड पर और 266 किलोमेटर पर आवर की क्रूसिंग स्पीड तक जा सकता है इसका खुद का वेट है 11,000 किलोग्राम और यह ओल्मॉस्ट 10,800 किलोग्राम वेट को लिफ्ट कर सकता है यह एक बार मे रिफिलिंग करके मैक्सिमम 740 किलोमेटर तक जा सकता है और लोड के साथ में 350 किलोमेटर और मैक्सिमम 6 किलोमेटर उपर तक यह जा सकता है ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर होने के बाद पीश में 37.6 mm की मशीन गन लगाई जा सकती है